Hello friends, तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा था doffy ने सोलो आइलैंड पे अपना बर्ड केज अटैक यूज किया था और लॉ और corazon को अपने बर्ड केज में फंसा लिया था। इसके बाद दोस्तों मैं एक बात आपको बताना चाहता हूं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा एपिसोड बनाना चाहता हूं, लेकिन जो मेरी बॉडी है अभी वो मेरे साथ कीप अप नहीं कर पा रही है, मतलब अभी ठीक नहीं काम कर रही है, जिस वजह से मैं चार-चार एपिसोड नहीं बना पा रहा हूं। तो अभी के लिए थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करो मेरे साथ और दो एपिसोड का ही मजा लो। आइए अब शुरू करते हैं। doffy के बर्ड केज अटैक की वजह से अब नेवी अंदर नहीं जा पा रही होती है। इसके बाद हमें एक बच्चा दिखाया जाता है जिसका नाम होता है ड्री। बैरल पायरेट्स उससे मदद मांग रहे होते हैं, लेकिन वो बच्चा वहां से भाग जाता है। इधर जो पायरेट्स होते हैं वो एक दूसरे को मार रहे होते हैं क्योंकि doffy उन्हें कंट्रोल कर रहा होता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है डीज बैरल, जो बोलता है कि डेरी कहां पर है, वो आम लोगों से ज्यादा पावरफुल है, पर वो है कहां, वो थोड़ा सा डरपोक है। इसके बाद वहां पर आ जाता है डोफ्लामिंगो और डीज बैरल doffy से बोलता है, ओ तो तुमने ओपी ओपी फ्रूट चुराया है। doffy बोलता है, तुम पागल हो गए हो क्या, अगर मैं ओपी ओपी फ्रूट चुराता तो क्या मैं इतनी तबाही मचा रहा होता। इसके बाद वो डीज बैरल को मार देता है। अब हमें दिखाए जाते हैं डियामांटे लोग, इन्हें बहुत सारा खजाना मिलता है और इनकी आंखें चमक जाती है। बफेलो और बेबी फाइव हवा से नजर रख रहे होते हैं, तभी इनके पास एक मैसेज आता है कि नेवी ने एक बच्चे को बचा लिया है। इसके बाद दोस्तों क्या होता है, corazon मैदान में आता है, वो लॉ को बचाने के लिए सबका ध्यान अपने ऊपर करता है। तो डियामांटे हमला करता है, उससे बच जाता है, लेकिन जो ट्रेबॉल होता है उसका हमला corazon को पड़ता है। इसके बाद पीका उसे पकड़ लेता है और बेसबॉल की बॉल की तरह वो उसे डियामांटे की तरफ फेंकता है। डियामांटे अपने कपड़े को बेसबॉल का बैट बनाता है और उसकी छाती पर एक शॉट रख देता है। जिसके बाद ट्रेबॉल बोलता है, ये वो इंसान है जो हमें नेवी से लड़वाने वाला था, ये हमारी फैमिली को बर्बाद करने वाला था। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है doffy, और फिर हमें doffy की एक और छोटी सी बैक स्टोरी दिखाई जाती है जिसमें doffy कॉन्करर किंग हाकी का यूज करता है, जिसके बाद ट्रेबॉल उसे अपना मास्टर बना लेता है। doffy अपने पिताजी से बोलता है कि आपने ऐसा क्यों करा, जो पावर हमारे पास थी वो आपने हमसे क्यों छीन ली। जिसके बाद वो बोलता है कि पापा मैं आपको मार दूंगा और आपकी मुंडी ले जाके मारी जो मैं दिखाऊंगा ताकि वो मुझे वापस ले लें।
और फिर वो अपने पिताजी को मार देता है। मारने से पहले पिताजी बस एक ही बात बोलते हैं, doffy और रोजीनेंटे मुझे माफ कर दो कि तुम्हें मुझ जैसा बाप मिला। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि corazon को ये लोग बंदी बना लेते हैं और doffy फिर उसके पास आता है और बोलता है कि छह महीने हो गए corazon. corazon अपने जेब में हाथ डालता है। एक छोटी सी बैक स्टोरी शुरू होती है जिसमें सेनगोकू corazon से बोलता है, बेटा तुम्हारे पास कोई जगह नहीं है क्या रहने के लिए, क्या तुम मेरे साथ चलोगे? और यहीं पे बैक स्टोरी खत्म हो जाती है। फिर corazon अपनी जेब से तमंचा बाहर निकालता है और वो बोलता है, मरीन कोड 01746, मैं कमांडर रोजीनेंटे फ्यूचर की तबाही को रोकने के लिए तुम्हें मारना चाहता हूं। जिसके बाद वो लॉ से बोलता है, लॉ मुझे माफ करना, लेकिन मैं एक नेवी ऑफिसर हूं। ये बात मैं तुमसे इसलिए छुपा रहा था कि कहीं तुम मुझसे नफरत ना करो। लॉ बोलता है कि मुझे ये बात पता थी। डोफ्लामिंगो बोलता है, ये मजाक बंद करो, मेरे दो सवालों का जवाब दो, ओपी ओपी फ्रूट कहाँ है और लॉ कहाँ है? corazon बोलता है कि ओपी ओपी फ्रूट तो मैंने लॉ को खिला दिया और अब वो एक डेविल फ्रूट यूजर बन गया है, और हाँ वो तुम्हारे बर्ड केस से बच भी गया है, अब तक तो वो नेवी के पास पहुंच गया होगा और अब तुम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इतने में बेबी फाइव doffy से बोलती है कि सर मैंने अभी एक मैसेज सुना है कि नेवी ने एक बच्चे को बचा लिया है। दोस्तों उस बच्चे की शक्ल दिखाई जाती है और मैं चाहता हूं कि जो लोग भी अभी तक मेरे साथ यहां तक one piece देख रहे हैं वो मुझे जवाब दें कि ये बच्चा कौन है। ये आप लोगों ने पहले भी देखा है, ये एक हिंट है, लेकिन जवाब आप ईमानदारी से दोगे, सर्च नहीं करोगे। doffy बोलता है निकलने की तैयारी करो, हम उस शिप को ढूंढेंगे और लॉ को वापस ले लेंगे। जिसके बाद corazon बोलता है तुम लॉ का क्या करोगे? doffy बोलता है लॉ ने ओपी ओपी फ्रूट खाया है, अब मुझे उसे सिखाना पड़ेगा कि वो मेरे लिए कैसे मरेगा। एक बात बताओ, तुमने इतनी अजीब अजीब चीजें क्यों करी? तुम मेरे रास्ते में क्यों आए? तुम लोग ऐसा क्यों करते हो कि मुझे अपनी फैमिली मेंबर को ही मारना पड़ता है? इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि corazon ने कैसे लॉ को एक ट्रेजर बॉक्स में छुपाया और उससे बोला कि doffy मेरा भाई है, वो मुझे नहीं मारेगा। लेकिन सिचुएशन एकदम चेंज हो गई होती है। corazon की मौत उसके सामने खड़ी होती है। corazon ये भी बोलता है कि लॉ अब बदल चुका है, पहले वो अपनी राह से भटक गया था, लेकिन अब वो बहुत अच्छा हो चुका है और तुम्हारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है जो लॉ तुमसे सीखे, तुम तो एक तबाही मचाने वाले बच्चे हो। और इसके बाद doffy corazon को मार देता है। लेकिन corazon अभी भी हिम्मत करता है क्योंकि उसने लॉ के ऊपर अपना फ्रूट पावर यूज करी होती है ताकि उसका शोर doffy को ना सुनाई पड़े, तो वो हिम्मत करता है और लॉ को बचाने में कामयाब होता है। doffy और लॉ लड़ाई कर रहे होते हैं, लेकिन अब लॉ थकने लगता है। doffy बोलता है क्या हुआ, थक गए क्या? मुझे तो लगा तुम खेल रहे हो। लॉ बोलता है कि मैं यहां पर अपनी इच्छा से आया हूं तुम्हारा सामना करने के लिए। doffy बोलता है अपनी इच्छा से। लॉ बोलता है कि हाँ, तेरह साल पहले जो तुमने किया था मैं उसका बदला लेने आया हूं। doffy बोलता है कि तुम क्या बोल रहे हो, मैं सही बोल रहा था लॉ कि तुम बस खेल रहे हो, तुम्हारा ये इच्छा, तुम्हारी ये फ्रीडम, ये सब मेरा है। लॉ बोलता है कि जब मैं तुम्हें रोक दूंगा, जब मैं उस इंसान का सपना पूरा कर दूंगा, तब मैं अपने आप को फ्री महसूस करूंगा। लूफी जब भी doffy के क्लोन के ऊपर हमला करने की सोचता है, बेलेमी बीच में आ जाता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है लॉ जो doffy से बोलता है तुम्हें क्या लगता है मोंकी डी लूफी के बारे में? मुझे नहीं पता था कि तुम आज तक एक सेलेस्टियल ड्रैगन हो, तुम डी के बारे में क्या जानते हो? doffy बोलता है इससे तुम्हारा कोई भी लेना देना नहीं है, और तुम कहना क्या चाहते हो कि मुगीवारा यहां तक आया है क्योंकि उसको डेस्टिनी यहां तक लेके आई है और वो मुझे मारेगा क्योंकि मेरे अंदर एक भगवान का खून है। सुनो, कुछ ऐसी जगहें हैं जहां के लोगों को फैमिली ऑफ डी बोला जाता है और वो भगवान के जानी दुश्मन हैं। जिसके बाद लॉ बोलता है कि मैं भी एक डी हूं। ये सुनकर मिंगो का दिमाग खराब हो जाता है। इसके बाद वोइला पूरी सिचुएशन पर नजर रख रही होती है तो उसके पिताजी बोलते हैं कि बेटा क्या चल रहा है। वो बताती है कि लॉ doffy से बैटल कर रहा है, पीका लड़ाई कर रहा है जोरो से, डियामांटे की बैटल कायरोस से चल रही है, ट्रैबॉल भी doffy के पास है। अब उसोप बोलता है कि वोइला एक बात बताओ, कितने एग्जीक्यूटिव बचे हुए हैं? तो वो बताती है कि अभी तक मैदान में सारे एग्जीक्यूटिव ही खड़े हुए हैं। लूफी और doffy लड़ रहे होते हैं, लेकिन उसके सामने बस एक ही परेशानी होती है कि वो बेलेमी को कैसे वहां से हटाए। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि कायरोज और डियामांटे बैटल कर रहे होते हैं, जहां पर कायरोज बहुत अच्छी टक्कर दे रहा होता है डियामांटे को। इसके बाद डियामांटे एक अटैक यूज करता है आर्मी बैंडेरा, जिससे वो पूरी सतह को एकदम फ्लैग की तरह लहरा देता है। इसके बाद हमें दिखाई जाती है निको रोबिन, जिसको रेबेका की चिंता हो रही होती है, तो बार्टोलोमियो उसको बैकअप देता है और बोलता है कि आप ऊपर चले जाओ।
इसके बाद ग्लैडियस की बैटल चल रही होती है कैवेंडिश से। क्लोजियम के जितने भी योद्धा होते हैं उनके एग्जीक्यूटिव से बैटल चल रही होती है। और अब हमें दिखाया जाता है doffy और लॉ, जहां पर doffy का दिमाग खराब हो जाता है ये सुनकर कि लॉ भी एक डी है। इधर दोस्तों क्या होता है, वोइला बोलती है कि अगर सारे एग्जीक्यूटिव भी हार गए और डोफ्लामिंगो जीत गया तब भी हमारा कुछ नहीं होगा। जिसके बाद कुछ लोग बोलते हैं तुम कहना क्या चाहती हो कि हमारा भविष्य पायरेट्स के हाथों में है। इधर लॉ अपना इंजेक्शन शॉट अटैक यूज करता है और बोलता है कि उस समय corazon आपको नहीं मार पाए क्योंकि वो एक दयालु इंसान थे, लेकिन उनकी जगह ट्रिगर मैं दबाऊंगा, मैं तुम्हें मारूंगा और उनका सपना पूरा करूंगा। दोस्तों यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलता हूं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।